हेलो एवरीवन, मैं हूँ रीना और आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ एक नई रेसिपी में। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही तीखा मीठा चटपटा papdi chat की रेसिपी। तो चलिए फटाफट रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो papdi chat बनाने के लिए सबसे पहले आटा लगा लेंगे। तो इसके लिए हमने एक बाउल मैदा ली है, उसमें दो से तीन चम्मच ऑयल डाल देंगे और साथ ही में डाल देंगे अजवाइन और कलौंजी, कलौंजी यानी काला जीरा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इन सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने अच्छे से इसको मिक्स कर ली है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। सॉफ्ट बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है, ना सॉफ्ट ना टाइट, मीडियम रख, रखना है आटा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आटा हमने लगा ली है। इसको ढक के दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बॉल मटर को पानी में भिगो के पाँच से सात घंटे के लिए छोड़ दी थी। आप चाहें तो इसको ओवरनाइट के लिए भी छोड़ सकते हैं। तो मटर हमारा फूल गया है तो इसको धो के अच्छे से कुकर में डाल दी है। साथ ही में डाल देंगे आलू। तो आलू यहाँ पे मैं दो डाल रही हूँ, बड़ा साइज का आलू था इसलिए कट लगा दी है। और उसके बाद इसमें डाल जाएगा पानी। तो पानी इतना डालना है ताकि हमारा मटर एकदम पूरा डूब जाए। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। सारे चीज़ को मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इसमें ढक्कन लगा के मीडियम टू लो फ्लेम पे पाँच से छः सीटी आने देंगे। तो चलिए इसको गैस पे रख देते हैं। जब तक हमारा छोला हो रहा है तब तक papdi बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा आटा सेट हो गया था, तो इस तरह से हमने सारे लोई को बना ली है। तो चलिए इसको बेल लेते हैं। तो यहाँ पे मैं किचन कॉर्नर टॉप पे ही बेल रही हूँ, आप चाहें तो चकले पे बेल सकते हैं। थोड़ा सा इसमें मैदा डस्ट कर देंगे और अच्छा सा इसका बड़ा सा रोटी बनाएंगे, बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनानी है। तो यहाँ पे हमने रोटी बेल ली है। फॉक से इस तरह से कट लगा देंगे सारे रोटियों पे ताकि हमारा papdi फूले नहीं। और उसके बाद कोई भी कप या कटोरी से इस तरह से सारे रोटियों के ऊपर कट लगा लेंगे। आप अपने साइज का papdi बना सकते हैं, बड़ा या छोटा, जिस तरह का papdi आपको बनाना हो। और साइड के सारे एक्स्ट्रा आटे को हम निकाल लेंगे इस तरह से और बाकी के सारे papdi को इसी तरह से बेल लेना है। तो यहाँ पे हमने सारे papdi को बेल ली है। इस पे कपड़ा रख देंगे ताकि हमारा papdi सूखे नहीं। तो चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है, मीडियम फ्लेम रखना है और papdi को डाल देना है और गोल्डन क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे एक साइड से papdi हमारा हो गया है तो इसको पलट देंगे और दूसरे साइड से भी इसको होने देंगे। तो यहाँ पे हमारा papdi हो गया है तो निकाल लेते हैं। बाकी के सारे papdi को इसी तरह से तल लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी बना है papdi. तो इसको साइड में रखते हैं और देख लेते हैं छोले को।
तो छोले को पाँच से छः सीटी लगने के बाद गैस को बंद कर दी थी। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो सारे आलू को इसी तरह से मैश कर देना है, इसके छोले में ही अच्छे से मैश कर देना है। और मैश करने के बाद चलिए इसको तड़का लगा देते हैं। तो पैन में तेल एक चम्मच डाल दिए, तेल गरम हो गया है तो इसमें डालेंगे जीरा, आधा छोटा चम्मच हींग। जीरा जीरा को चटकने देंगे और उसके बाद इसमें जाएगा फ्रेश कुटी हुई अदरक और हरी मिर्च का दरदरा कूटा हुआ पेस्ट। और अदरक को अच्छे से भून लेंगे, अदरक का जो भी कच्चापन हो ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया जीरा पाउडर। सारे मसालों को अच्छे से भून लेना है लो फ्लेम पे। मसाला भून गया है तो इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर, चुटकी भर नमक डाल देंगे ताकि टमाटर हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर यहाँ पे सॉफ्ट हो गया है तो इसमें डाल देंगे छोले को और मिक्स कर देंगे अच्छे से। और मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा पानी। तो चलिए इसमें पानी डाल देते हैं। वापस से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे चार से पाँच मिनट हमारे छोले को हो गए हैं, छोला हमारा तैयार है। तो थोड़ा सा धनिया की पत्ती डाल देंगे और गर्मा गर्म छोला भी तैयार है, papdi भी तैयार है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने प्लेट में सारे papdi को फैला दिए हैं और इसके ऊपर डालेंगे छोला। छोला आप अपने हिसाब से डालिएगा जितना भी पसंद हो। साथ ही में जाएगा फ्रेश दही, ग्रीन चटनी, इमली खजूर की खट्टी मीठी चटनी, हरी चटनी और इमली की चटनी की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। थोड़ा सा जाएगा chaat masala, black salt, chilli flakes, भुना हुआ जीरा पाउडर। उसके बाद डाल देंगे प्याज, नींबू और लास्ट में इस पे जाएगा भुजिया, थोड़ा सा धनिया की पत्ती और हमारा तीखा चटपटा papdi chat तैयार है। I hope कि आज की ये सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।